सादर जय श्री कृष्ण मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य नई नई ज्ञानवर्धक जानकारी व नित्य का राशिफल हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं एकादशी के व्रत की महिमा और भगवान विष्णु जी की पूजा आराधना करने का फल और एकादशी के व्रत में किन नियमों का आपको पालन करना चाहिए, यह सब विस्तृत रूप से आज आपको हम बताने वाले हैं। तो एकादशी के व्रत की महिमा जो भी श्रद्धा पूर्वक सुनता है उसे अनंत गुणा फलों की प्राप्ति होती है और धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष फलों के साथ ही व्यक्ति के द्वारा जाने अनजाने में किए हुए पापों का भी नाश हो जाता है। तो मित्रों, पूरे वीडियो को आप ध्यानपूर्वक देखेंगे तभी इसका संपूर्ण फल आपको मिलेगा। तो इसकी महिमा इस प्रकार से है कि प्राचीन काल में रुक्मांगद नाम के एक प्रसिद्ध सार्वभौम राजा थे। भगवान विष्णु की आराधना ही उनका जीवन था। वे चराचर जगत में अपने आराध्य भगवान ऋषिकेश के दर्शन तथा पद्मनाभ भगवान की सेवा भावना से ही अपने राज्य का पालन पोषण व संचालन किया करते थे। वे सभी प्राणियों पर दया व क्षमा का भाव रखते थे। राजा रुक्मांगद ने अपने जीवन में अपनी समस्त प्रजा एवं परिवार सहित एकादशी व्रत के अनुष्ठान का नियम धारण कर रखा था। एकादशी के दिन राज्य की ओर से घोषणा होती थी कि आज एकादशी के दिन आठ वर्ष से अधिक और पचासी वर्ष से कम आयु वाला जो भी व्यक्ति अन्न खाएगा वह राज्य की ओर से दंड का भागी होगा। तो एकादशी के दिन सभी लोग गंगा स्नान एवं दान पुण्य कर्म करते रहते थे। यह सब कर्म राजा पुण्य को प्राप्त करने के लिए किया करता था। तो राजा के धर्म की ध्वजा सर्वत्र इस प्रकार से फहराने लगी थी। धर्म के प्रभाव से प्रजा सर्वथा सुखी और समृद्ध भी रहने लगी थी। तो राजा रुक्मांगद का जो गृहस्थ जीवन पूर्णतया सुखमय था, वे पीताम्बरधारी भगवान श्री हरि की आराधना करते हुए मनुष्य लोक के उत्तम भोगों को भोग रहे थे। उनकी पतिव्रता पत्नी संध्यावली साक्षात भगवती लक्ष्मी जी का दूसरा स्वरूप थी। वह सभी दृष्टि से पति का सुख संपादन करने में बहुत ही अद्वितीय थी। पति का सुख ही रानी संध्यावली का जीवन था। पति की सेवा वह अपने हाथों से किया करती थी। उनका पुत्र धर्मांगद गुणों में अपने पिता के समान ही था। उसकी भी बुद्धि भगवान श्री हरि के चरणों में लग गई थी। वह अपने माता पिता का आज्ञाकारी पुत्र था। उसने राज्य संचालन के पूर्ण उसमें योग्यता थी तथा मदिरा एवं जुआ आदि का कोई दुर्व्यसन उसके अंदर नहीं था। वह भी प्रजा पालन एवं प्रजा की रक्षा में सदा तत्पर रहता था। राजा रुक्मांगद ने अपने पुत्र धर्मांगद के गुणों से प्रसन्न होकर के राज्य संचालन का भार उसके कंधों पर देना आरंभ कर दिया था।
धर्मांगद अपने सेवकों से हाथी के मस्तक पर नगाड़े बजाते हुए घोषणा करता था कि समस्त प्रजा एकादशी व्रत का पालन करने में तत्पर रहें तथा ममता रहित होकर के मोह माया को छोड़ करके देवेश्वर भगवान विष्णु जी का सभी चिंतन करें। भगवान श्रीहरि के आराधन एवं एकादशी के व्रत के प्रभाव से राज्य में समस्त प्रजा सुखी थी तो मृत्यु के पश्चात सभी वैकुंठ धाम में जाने लगे थे। नरक के द्वार तक कोई नहीं जा रहा था, संपूर्ण नरक सूना हो गया था। तो सूर्यपुत्र यमराज एवं चित्रगुप्त दोनों के लिए कोई कार्य नहीं बच पाया था। जब सभी प्रजाजन वैकुंठ धाम को जाने लगे तब यमराज किन्हें दंड दे और चित्रगुप्त किनके कर्मों का हिसाब रखें। अंत में वे ब्रह्मा जी की सभा में पहुंचते हैं। उन्होंने ब्रह्मा जी से रुक्मांगद के प्रभाव का वर्णन करते हुए बताया कि हे पितामह, भगवान विष्णु के आराधन एवं एकादशी के व्रत के प्रभाव से समस्त प्राणी वैकुंठ धाम को प्राप्त हो रहे हैं। नरक में कोई प्राणी नहीं आ रहा है। लंबे समय से हम लोग व्यर्थ बैठे हुए हैं। यह सुनकर के ब्रह्मा जी को अत्यंत प्रसन्नता हुई। वे मन ही मन भक्तराज रुक्मांगद को नमन करने लगे थे। ब्रह्मा जी रुक्मांगद की ऐसी अद्भुत महिमा को और, और भी बढ़ाना चाहते थे। उन्होंने अपने मन के संकल्प से एक अत्यंत सुंदर और लावण्यवती नारी को प्रकट कर दिया। उस नारी का नाम मोहिनी था। वह संसार की समस्त सुंदरियों में श्रेष्ठ एवं रूप के वैभव से संपन्न नारी थी। तो एक दिन राजा रुक्मांगद वन भ्रमण के लिए निकले हुए थे। उसी वन में वह मोहिनी अत्यंत मधुर वीणा वहां बजा रही थी। उस रूप राशि को देख करके राजा रुक्मांगद उस पर मोहित हो जाते हैं। राजा ने मोहिनी से प्रणय की यानी विवाह की याचना करी। मोहिनी ने मुस्कुराते हुए एक शर्त रखी कि समय पर मैं जो कहूँ आपको उसका पालन अवश्य करना होगा। राजा ने मोह के वशीभूत होकर वह शर्त उसकी स्वीकार कर ली और वे मोहिनी के साथ अपनी राजधानी को लौट आए। यहाँ वे अपनी मोहिनी के साथ सुख से समय व्यतीत करने लगे थे। युवराज धर्मांगद ने शासन की पूर्ण योग्यता भी प्राप्त कर ली थी। उसने भूमंडल के सभी मंडलों पर जीत करके उन पर अपना शासन जमा कर लिया था। अनेक बहुमूल्य रत्न मणियां ला करके अपने पिता को अर्पण किया। धर्मांगद के सुराज्य से प्रसन्न होकर के रुक्मांगद ने अपनी संपूर्ण शासन व्यवस्था उसे सौंप दी। योग्य कन्या से धर्मांगद का विधि पूर्वक विवाह करवा दिया। तो ब्रह्मा जी ने मोहिनी को राजा रुक्मांगद की परीक्षा के लिए ही भेजा था। सुखपूर्वक बहुत समय व्यतीत होने पर एक दिन वह अवसर आ गया था। रुक्मांगद एकादशी व्रत निर्विघ्न उसका चल रहा था। वे एकादशी के दिन कभी अन्न नहीं ग्रहण करते थे। सदैव की भांति वे घोषणा करवाते थे कि हे मनुष्यों, तुम अपने वैभव के अनुसार एकादशी के दिन चक्र सुदर्शनधारी भगवान विष्णु जी की पूजा अर्चना करो। वस्त्र, उत्तम चंदन, रोली, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य तथा हृदय को अत्यंत प्रिय लगने वाले सुंदर फल और उत्तम गंध के द्वारा भगवान श्री हरि के चरणार विंदों की अर्चना करो। जो भगवान विष्णु का लोक प्रदान करने वाले मेरे धर्म सम्मत वचन का पालन नहीं करेगा, निश्चय ही उसे कठोर दंड दिया जाएगा। इस प्रकार राजा ने घोषणा करवाई। तो एक दिन मोहिनी अपने पति रुक्मांगद से एकादशी के दिन अन्न खाने के लिए आग्रह करने लगी। उसने हठपूर्वक कहा, गृहस्थ राजा को जो सदैव परिश्रम करता है, कभी भी अन्न नहीं त्यागना चाहिए। राजा ने मोहिनी को बहुत ही समझाया। उन्होंने शास्त्रों का प्रमाण देकर के बताया कि एकादशी के दिन जो अन्न खाता है वह बड़े ही पाप का भागी होता है, नरक का गामी हो जाता है। किंतु मोहिनी अपनी हठ पर अटल रही थी। राजा ने उसे अनेक लालच दिए, परंतु मोहिनी पर उन बातों का कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा था। मोहिनी राजा को विवाह के समय हुई अपनी शर्त की स्मृति कराने लगी कि जो मैं कहूंगी उसे आप स्वीकार करेंगे, अन्यथा आप असत्यवादी हो जाएंगे एवं सत्य का त्याग करने से आपको पाप का भागी होना पड़ेगा। तो मोहिनी ने अंत में यह घोषणा करवाई कि यदि आप एकादशी के दिन अन्न ग्रहण नहीं करेंगे तो मैं आपको त्याग करके चली जाऊंगी। रुक्मांगद ने मोहिनी को पुनः समझाते हुए पुराणों का प्रमाण दिया और कहा कि पुराणों में स्थान स्थान पर घोषणा की गई है, बताया गया है कि एकादशी आने पर भोजन नहीं ग्रहण करना चाहिए और अन्न ग्रास आदि कुछ नहीं लेना चाहिए। परंतु मोहिनी अपने निश्चय पर अटल रही थी। वह अपने पति को असत्यवादी घोषित करती हुई उन्हें छोड़ करके जाने को तैयार हो जाती है। इधर राजा रुक्मांगद मोहिनी पर आसक्त होते हुए भी एकादशी के दिन अन्न न ग्रहण करने के निश्चय पर दृढ़ संकल्प थे। और पितृभक्त धर्मांगद एवं पतिव्रता रानी संध्यावली ने मोहिनी को राजा को छोड़कर न जाने के लिए बहुत ही समझाया। रानी संध्यावली ने अत्यंत मधुर वाणी में मोहिनी से कहा, जो नारी सदा अपने पति की आज्ञा का पालन करती है उसे सावित्री के समान अक्षय तथा निर्मल लोक की प्राप्ति होती है। हे देवी, तुम अपना यह आग्रह छोड़ दो। महाराज ने कभी बचपन में भी एकादशी के दिन अन्न ग्रहण नहीं किया है, अतः तुम इसके लिए उन्हें बाध्य मत करो। तुम उनसे किसी प्रकार का और अन्य कोई वर मांग लो। देवी, जो वचन से और शपथ से दोष दोष से पति को विवश करके उनसे न करने योग्य काम करवा लेती है, वह पाप परायणा नारी नरक में ही निवास करती है। वह भयंकर नरक से निकलने के पश्चात बारह जन्मों तक शूकरी की योनि में जन्म पाती है। उसके बाद चांडालिनी बनती है।
हे सुंदरी, इस प्रकार पाप का परिणाम जानकर मैंने तुम्हें सखी भाव से मना किया है। धर्म की इच्छा रखने वाले मनुष्य को उचित यह होता है कि वह शत्रु को भी अच्छी बुद्धि और अच्छा परामर्श देवे। तो हे सुंदरी, जिस पत्नी के पति उसके व्यवहार से दुखी होते हैं, वह समृद्धिशालिनी भी हो तो उस पापिनी की अधोगति हो जाती है। वह सत्तर युगों तक पूय नामक नरक में पड़ी रहती है, उसके बाद सात जन्मों तक छछुंदर रहती है, उसके बाद काक की योनि में जन्म पाती है, फिर क्रम के अनुसार श्रृंगाली बनती है, गोधा बनती है, फिर गाय होकर के वह शुद्ध हो पाती है। तो स्त्रियों के लिए एकमात्र पति के सिवा संसार में दूसरा कौन होता है? इतनी अच्छी बातें सुनने पर भी मोहिनी की बुद्धि शुद्ध नहीं होती है। उसकी भावी उसके सिर पर नाच रही थी। जगत को कोई अच्छी शिक्षा इसमें मिलने वाली थी तो मोहिनी की दुर्दशा होना ही थी। रानी संध्यावली की बातें सुनकर के दुष्ट हृदया मोहिनी ने अपनी एक नई शर्त रखी कि राजा रुक्मांगद अपने हाथों से अपने पुत्र धर्मांगद का सिर काट करके भेंट करे अथवा एकादशी के दिन अन्न ग्रहण कर लेवे, तभी उनके सत्य की रक्षा हो पाएगी। परम गुणवान आज्ञाकारी पुत्र धर्मांगद ने अपने पिता के सत्य की रक्षा के लिए अपना सिर देना सहर्ष स्वीकार भी कर लिया। पति परायणा रानी संध्यावली ने अपने हृदय को कठोर करके अपने पति के सत्य की रक्षा के लिए अपने लाडले पुत्र का बलिदान देना स्वीकार कर लिया। राजा रुक्मांगद मोहिनी की नई शर्त सुनकर के अर्धमूर्छित हो, होने लगे। मूर्ख मोहिनी को अपनी भावी दुर्दशा का किंचन मात्र भी कोई विचार नहीं था। वह अपने पति के बहुत समझाने एवं अनुनय विनय करने पर भी कुछ ध्यान न देकर के अपनी हट पर अड़ी रही थी। अंत में धर्मांगद एवं रानी संध्यावली ने महाराज रुक्मांगद से प्रार्थना करके उन्हें सत्य की रक्षा के लिए राजी कर लिया। सत्य की महिमा बहु-, बहुत ही विलक्षण होती है। राजा रुक्मांगद हाथ में तलवार लेकर के धर्मांगद का सिर काटने के लिए तैयार होते हैं। धर्मांगद ने भक्तिपूर्वक माता-पिता के चरणों में सिर टेक करके प्रणाम किया और भगवान विष्णु के ध्यान में मग्न होकर के तलवार की धार सामने अपना सिर धरती पर रख दिया। कृपालु भगवान राजा रुक्मांगद रानी संध्यावली एवं धर्मांगद का धैर्य देख रहे थे। चमचमाती तलवार जो ही धर्मांगद के सिर को छूने वाली थी, त्यों ही भगवान श्री हरि ने प्रकट होकर के राजा का हाथ वहीं पकड़ लिया। उस अद्भुत दृश्य को देखकर भी देव दे, सब देवगण देख रहे थे। उनके देखते देखते ही महात्मा नरेश राजा अपनी रानी संध्यावली एवं पुत्र धर्मांगद के साथ भगवान विष्णु में सशरीर विलीन हो गए। और क्रूर हृदया मोहिनी भी यह सब दृश्य देख रही थी। राजा के पुरोहित वसु से यह सब यह सब देखा नहीं गया। उन्होंने संकल्प मात्र से दुष्टा मोहिनी को वहीं भस्म करके राख के ढेर में परिवर्तन कर दिया।
तो यह थी एकादशी के व्रत की महिमा। तो एकादशी के दिन आपको किन विशेष नियमों का पालन करना चाहिए जिससे एकादशी के व्रत का संपूर्ण फल आपको मिले। तो हिंदू पंचांग के अनुसार एकादशी को सबसे पवित्र तिथि माना गया है। इस दिन हर इंसान को तन मन की पवित्रता को बनाए रखने का पूरा प्रयत्न करना चाहिए। यह तिथि इतनी पवित्र होती है कि व्यक्ति को अपने कर्म, वाणी और वचनों का भी इसमें ख्याल रखना होता है। इस दिन हर इंसान को व्रत करके भगवान विष्णु जी की पूजा आराधना करना चाहिए, रात में जागरण करना चाहिए और हो सके तो एकादशी पर निर्जल या फलाहार ही ले तो सबसे उत्तम माना जाता है। इसलिए आगे हम जानते हैं कि कौन-कौन से वे नियम हैं, कौन से काम हैं जो एकादशी के दिन आपको नहीं करना चाहिए। तो जुआ एक सामाजिक बुराई होती है। जो व्यक्ति जुआ इस दिन खेलता है उसका परिवार और कुटुंब सब कुछ नष्ट हो जाता है। जिस स्थान पर जुआ खेला जाता है वहां अधर्म का राज्य बढ़ जाता है। ऐसे स्थान पर अनेक बुराइयां उत्पन्न होती है। इसलिए सिर्फ एकादशी पर ही नहीं बल्कि जुआ व्यक्ति को कभी नहीं खेलना चाहिए। और इसमें रात में सोने की मनाही बताई गई है। तो शास्त्रों के अनुसार एकादशी की रात्रि को व्यक्ति को सोना नहीं चाहिए, बल्कि पूरी रात जागरण करके भगवान विष्णु जी की भक्ति करना चाहिए या फिर अपने सगे संबंधियों के साथ मिलकर के भगवान के नाम का कीर्तन आदि करना चाहिए। और इस दिन शास्त्रों के अनुसार दातून की मनाही बताई गई है। तो मान्यता ऐसी है कि एकादशी पर दातून या मंजन नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि जो लोग एकादशी का व्रत करते हैं उनके लिए यह व्रत दसवीं तिथि से आरंभ हो जाता है और तभी से उन्हें हर एक चीज़ का ख्याल रखना चाहिए। और इस दिन विशेष करके किसी की चुगली या किसी की बुराई आपको नहीं करना चाहिए। पर निंदा यानी दूसरों की बुराई करना, ऐसा करने से मन में दूसरों के प्रति कटु भाव आ सकते हैं। इसलिए एकादशी के दिन दूसरों की बुराई न करते हुए भगवान विष्णु जी का ही ध्यान अर्चन करते रहना चाहिए। इसके साथ ही चुगली करने से मान सम्मान में व्यक्ति की कमी आती है। वह व्यक्ति सम्मान की दृष्टि से कभी नहीं देखा जाता है जो लोगों की निंदा या चुगली आदि करता रहता है। इसके अलावा चोरी और हिंसा भी इस दिन नहीं करना चाहिए। वैसे यह कर्म कभी नहीं करना चाहिए। तो शास्त्रों में चोरी करना पाप कर्म बताया गया है। चोरी करने वाला व्यक्ति परिवार व समाज में घृणा की नज़रों से देखा जाता है और हिंसा केवल शरीर से नहीं बल्कि मन से भी होती है। इससे मन में विकार उत्पन्न होते हैं। इसलिए शरीर या मन किसी भी प्रकार से हिंसा इस दिन आपको भूल करके नहीं करना चाहिए। इस दिन स्त्री संग की मनाही होती है। तो एकादशी पर स्त्री संग करना वर्जित होता है। ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए, क्योंकि इससे भी मन में विकार उत्पन्न होते हैं और ध्यान भगवान की भक्ति में लीन नहीं हो पाता है। तो एकादशी के दिन विशेष करके स्त्री संग से बचना चाहिए, वरना इस व्रत का फल आपको बिल्कुल प्राप्त नहीं होता है।
और इस दिन विशेष करके अपने क्रोध पर आपको नियंत्रण रखना चाहिए। एकादशी पर क्रोध भी आपको नहीं करना चाहिए, इससे मानसिक हिंसा होती है। अगर किसी से कोई गलती हो भी जाए तो उसे क्षमा कर देना चाहिए और अपने मन को शांत रखना चाहिए। वैसे इस दिन एक बात का आपको ख्याल रखना चाहिए, बहुत ज़रूरी है, इस दिन किसी से ज़्यादा बोलना नहीं चाहिए। हो सके तो आपको भगवान का मन में चिंतन करते हुए पूरा दिन व रात व्यतीत करना चाहिए। तो इस प्रकार से इन नियमों के अनुसार और भगवान की महिमा को सुनते हुए जो भी एकादशी का व्रत धारण करता है उसे एकादशी का संपूर्ण फल प्राप्त होता है। भगवान श्रीहरि की विशेष कृपा मिलती है। धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष फलों के साथ ही व्यक्ति को स्वर्ग लोक की प्राप्ति हो जाती है। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह ज्ञानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना नहीं भूलें, जिससे अधिक से अधिक लोग इस ज्ञान को प्राप्त कर सकें। और हमारे वीडियो को लाइक करना भी आप नहीं भूलें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।